हम लोगों ने chapter number one class eleventh accountancy का कंप्लीट कर लिया है। चैप्टर नंबर टू जो कि है theory basis of accounting, इसको हम लोग कुछ पार्ट्स में जल्दी से कवर करते हैं। ये वाला जो फर्स्ट पार्ट है इसमें हम लोग जो भी Accounting principles, accounting concept और Accounting convention, इसकी वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके थे, तो आप उसमें से जा कर के डिटेल उसको समझ सकते हैं। आज हम लोग इसको पूरा गो थ्रू नहीं करेंगे, मतलब क्योंकि इसमें ऑलरेडी हमने आपको समझा दिया है सारे, जैसे गैप, गैप की फुल फॉर्म, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी हमने एक्सप्लेन कर दी है। ये सारे जितने भी Accounting कॉन्सेप्ट्स हैं ये सब हमने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं, तो हम उम्मीद करेंगे आपने वो वीडियो देख ली है। इनकेस अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप playlist जा करके एक बार ज़रूर चेक करिएगा। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी इसके हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखते हैं कि कैसे क्वेश्चंस आए हैं और जो हमने इसकी समरी नोट बनाए हैं। तो चलिए पहले वो देख लेते हैं। तो देखिए ये हम लोगों ने कुछ notes बनाए हैं, ये notes आपके साथ शेयर कर रही हूँ और इस notes जो हमने ऑलरेडी वो वीडियो पढ़ ली है उसी से ही ये notes क्रिएट किए गए हैं। और उसके बाद हम इसके MCQs Practice करेंगे क्योंकि इसमें से बहुत ज़्यादा ही क्वेश्चन आते हैं। सिर्फ कुछ Accounting principles आप पढ़ने के बाद आप पूरे के पूरे क्वेश्चंस बना सकते हैं एक्यूरेट। तो चलिए देखिए क्या लिखा है इसमें। अकाउंटिंग प्रिंसिपल इसका आता है कि गैप की फुल फॉर्म। तो गैप की फुल फॉर्म क्या है, जनरली एक्सेप्टेड Accounting principles. और इसको हम लोग कुछ three basic fundamental accounting assumptions हैं, वो कौन-कौन से एजम्पशंस हैं ये हमने इसमें ड्रॉ किया, आप देख सकते हैं। एक तो है आपका एक्रूअल कॉन्सेप्ट है, एक है बिजनेस कंटिन्यूटी और कंसिस्टेंसी कॉन्सेप्ट। ये three basic fundamental accounting assumptions है। अगर कोई आपसे पूछता है Accounting assumptions कौन से हैं तो ये ही तीन Accounting assumptions हैं। बाकी सारे जो हैं उसको हम लोग Accounting principles बोल सकते हैं। देख लीजिए अकाउंटिंग प्रिंसिपल जो है और Accounting concept और एक है Accounting conventions, ये सब एक होते हैं। ये वीडियो में हमने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है वो वाले में। ये तीनों वर्ड एक ही होते हैं, Accounting principles, accounting concept और Accounting conventions. लेकिन Accounting assumptions अगर कोई पूछता है तो there are only three assumptions, A B and C. A for आप एक्रूअल कॉन्सेप्ट बोल सकते हैं, बी से बिजनेस कंटिन्यूटी या इसी को हम लोग गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं। फिर नेक्स्ट है कंसिस्टेंसी कॉन्सेप्ट। तो ये तीन कंसेप्ट, जो ये तीन कॉन्सेप्ट हैं इसको हम एजम्पशंस मानते हैं, Accounting assumptions मानते हैं। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि इसको हमने कैसे एक्सप्लेन किया है। वर्ड बाय वर्ड तो हम, ये हमने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिया है, तो आप एक बार बस देख लीजिए। इसको हमने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है। एक्रूअल कॉन्सेप्ट को ही हम लोग मर्केंटाइल कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं। इसमें ये कहा गया है कि जो भी रेवेन्यू है, वो जो भी इनकम है, उसको हम रिकॉग्नाइज करते हैं जब वो अर्न हो रही है, और एक्सपेंसेस को तब हम करते हैं जब वो इनकर हो रही है। मतलब जब यहाँ पर कैश के इन्वॉल्वमेंट की नहीं देखा जाता। अगर कैश जैसे हम लोग बोलते हैं कि हम लोग पैसे तब रिसीव, जब पैसे रिसीव हुए तब हम उसकी एंट्री करेंगे, तो वो एक्रूअल कॉन्सेप्ट नहीं बोलता। वो बोलता है कि जब वो एक्सपेंसेस जिस दिन होने थे उसी दिन हम चार्ज करेंगे, ये नहीं कि जब हमने उसको पैसे दिए। ये हमने पूरा अच्छे से ये वीडियो उसको समझाया है आपको, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो अब हम लोग देखते हैं सेकेंड बिजनेस कंटिन्यूटी कॉन्सेप्ट। इसमें यह बताया गया है कि हम ये एजम्पशन करते हैं कि हमारा बिजनेस लॉन्ग टर्म तक चलता रहेगा, परपीचुअल लाइफ मतलब लंबे समय तक चलती रहेगी। नेक्स्ट है कंसिस्टेंसी कॉन्सेप्ट। कंसिस्टेंसी मतलब एक कोई भी Accounting प्रिंसिपल या अकाउंटिंग रूल्स हैं उनको हम लोग continuous longer period of time तक उसी प्रिंसिपल को ही यूज़ करते चलेंगे बिना कोई चेंज किए। नेक्स्ट है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, या इसी को ही हम लोग बोलते हैं इकोनॉमिक एंटिटी कॉन्सेप्ट। इसमें ये बताया गया है कि ओनर डिफरेंट पर्सन होता है और एक बिजनेस फर्म जो है वो अलग पर्सन होते हैं, दोनों को अलग-अलग ट्रीट किया जाता है। नेक्स्ट है अकाउंटिंग पीरियड कॉन्सेप्ट, मतलब यहाँ पर ये बताया गया है कि एक पूरे साल को हम लोग कुछ टाइम पीरियड्स में डिवाइड कर देते हैं ताकि हम अपने फाइनेंशियल पोजीशन को जान सकें। तो यहाँ पर यही लिखा है कि हमने अपने फाइनेंशियल ईयर्स को, फाइनेंशियल ईयर आपको पता है फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक रहता है, तो ये हमारा फाइनेंशियल ईयर, एक एक साल का हम लोग ने अकाउंटिंग पीरियड बना दिया है। I hope ये क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कन्वेंशन कॉन्सेप्ट, इसी को हम लोग प्रूडेंस कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं। इसमें ये कहा गया है कि हम लोगों को सारे लॉसेस जो होने वाले हैं उनको पहले से ही उनके लिए प्रोविजंस बना देना है, लेकिन अगर कोई फ्यूचर में कोई प्रॉफिट होने वाला है उसके लिए हम लोग पहले से खुश नहीं होंगे, उनको हमें इग्नोर करना है। तो जितने भी लॉसेस हो सकते हैं उनके लिए पहले से प्रोविजंस बनाना है, लेकिन जो भी प्रॉफिट होने वाले हैं उनको हम लोग इग्नोर करके चलेंगे। I hope ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं dual concept, dual aspect concept, मतलब हर एक ट्रांजैक्शन के टू इफेक्ट्स होते हैं, हर एक बिजनेस ट्रांजैक्शन के डबल इम्पैक्ट होते हैं, ये हम लोग पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है फुल डिस्क्लोज़र, मतलब हर एक चीज़ को हम लोग को फुल डिस्क्लोज़र करना है, हर एक एक चीज़ों को हम लोग को डिस्क्लोज़ करना है, मतलब एक्सप्रेस करना है। हम लोग फुट notes में जनरली बैलेंस शीट में जो चीज़ नहीं लिख सकते उसको हम फुट notes में लिख देते हैं, वो होता है फुल डिस्क्लोज़र कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट है historical cost concept. Historical cost concept मतलब यहाँ पर जो भी हम लोग बैलेंस शीट में जो भी एसेट्स लिखते हैं वो उनके कॉस्ट प्राइस पर ही लिखा जाएगा, मतलब जिस प्राइस पर हमने उसको ख़रीदा था, एक्वायर किया था, वही प्राइस पर हम उसके, अ, उसकी वैल्यू को, एसेट्स को बैलेंस शीट में शो करते हैं। ये होता है हिस्टोरिकल कॉस्ट कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट है मटीरियलिटी कॉन्सेप्ट, मतलब यहाँ पर हम लोग जो भी मटीरियल थिंग्स हैं, मतलब मटीरियल थिंग्स का मतलब वो हो जाएगा जो भी इम्पॉर्टेंट थिंग्स हैं उन्हीं को हम लोग रिकॉर्ड करेंगे, जो कि इन इम्पॉर्टेंट थिंग्स हैं या इररिलेवेंट थिंग्स हैं उनको हम इग्नोर करेंगे। I hope clear होगा। नेक्स्ट है मैचिंग कॉन्सेप्ट। ये सिर्फ समरी हम लोग पढ़ रहे हैं इसीलिए इतने बहुत फास्ट आपको लग रहा होगा क्योंकि इसका हमने डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया। अगर आपको कुछ भी डाउट हो रहा है तो आप उसको अच्छे समझिएगा, फिर इसके बाद MCQs Practice कीजिएगा। मैचिंग कॉन्सेप्ट में ये बताया गया कि जितने भी एक्सपेंसेस रहते हैं वो उनके मतलब सेम जो रिवेन्यू रहता है उसके साथ ही उसको मैच करके ही आगे कंटिन्यू करते हैं। जो सेम नेचर के एक्सपेंसेस और रिवेन्यू हैं उनको आपस में ही सॉल्व करने के बाद हम लिखेंगे। नेक्स्ट है मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट, मतलब हम ये चेक करते हैं कि क्या वो सारी चीज़ों को हम मनी में मेज़र कर सकते हैं। अगर कर सकते हैं तो उनको लिखेंगे, जो भी चीज़ों को मनी में मेज़र नहीं कर सकते उनको हम बुक्स ऑफ accounts में नहीं लिखते हैं। आई होप ये सारे जितने भी हमने Accounting principles पढ़े ये सारे आपने अच्छे से समझ लिए होंगे। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चंस देखते हैं। देखिए वन बाय वन क्वेश्चन देखेंगे, कितने क्वेश्चंस आपको इसके, इस टॉपिक से आपको मिल जाएंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है the appearance of contingent liability in the footnote. अभी हमने बताया फुटनोट में जो चीज़ बैलेंस शीट में नहीं लिख सकते उसको हम फुटनोट में लिखते हैं, मतलब हम लोग फुल डिस्क्लोजर की बात कर रहे हैं। आई होप समझ में आया ये क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है which of the following is not a transaction as per the accounting principle, मतलब ट्रांजैक्शन ही नहीं है। तो हम लोगों ने ट्रांजैक्शन तो ऑलरेडी पहले पढ़ के आए हैं। तो देखिए पहला लिखा है Mister X started a business with capital of capital bought in a cash, मतलब कैश चालीस हज़ार का उन्होंने लगाया, उसको कैपिटल बनाया, तो ये तो है ट्रांजैक्शन। नेक्स्ट है Mister X placed an order, उन्होंने एक ऑर्डर प्लेस किया, कोई ट्रांजैक्शन हुआ क्या? नहीं। जब कभी भी यहाँ पर ये इवेंट है, उन्होंने ऑर्डर प्लेस किया है लेकिन यहाँ पर एक्चुअल में वो ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट नहीं हुआ है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। आंसर क्या होगा कि कौन सा ट्रांजैक्शन नहीं है, तो Mister X placed an order with D'Souza and company for goods worth rupees ten thousand, तो ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, while treating fund, while treating fund recognise revenue at the point of sales, मतलब हम लोग, अ, जब पैसों को, रिवेन्यू को कब रिकॉग्नाइज करते हैं? जब सेल्स हो रहा है। और एक्सपेंसेस को कब हम रिकॉग्नाइज करते हैं? जब हम इनकर करते हैं। तो आपको याद होगा कि अभी हमने बताया था एक्रूअल फर्स्ट कॉन्सेप्ट ही था। एक्रूअल कॉन्सेप्ट में हम लोग को जब एक्सपेंसेस हो रहे हैं तभी इनकर करना है, जब रिसीव हो रहा है या जब हमें पेमेंट करना है तब नहीं। अगर वो होता तो वो कैश कॉन्सेप्ट होता। तो आपको समझ में आया होगा ये एक्रूअल कॉन्सेप्ट क्यों है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कितने क्वेश्चंस आपको अभी दिखेंगे सेम टॉपिक से ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है as per the accounting concept a business is treated as a separate from the from its owners personal affairs, मतलब यहाँ पर वो सेपरेट है, जो ओनर है वो अलग है और बिजनेस अलग है। तो अभी हम लोग पढ़ के आए हैं ये सेपरेट लीगल एग्जिस्टेंस, या फिर इसको हम लोग बोल सकते हैं बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट और इकोनॉमिक एंटिटी कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। देखिए DSSSB में ही इतने सारे क्वेश्चंस आपको दिख सकते हैं।
नेक्स्ट है गैप की full form generally accepted accounting principle, अभी हम पढ़े हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A concept that business enterprise will not be liquidate, मतलब ऐसा कॉन्सेप्ट जब बिजनेस एंटरप्राइज लिक्विडेट नहीं हो रही है, ना ही सोल्ड हो रही है इन अ नियर फ्यूचर, मतलब हम एज्यूम करके चलते हैं कि हमारी जो बिजनेस है उसका परपीचुअल एग्जिस्टेंस है, लंबे समय तक फ्यूचर में चलने वाली है, तो वो गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट हुआ। नेक्स्ट देखते हैं, this is a basic concept of accounting. According to this concept every business transaction has two fold effects, मतलब हर एक ट्रांजैक्शन के टू साइड इफेक्ट होते हैं, तो डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट हुआ। हर एक हर एक ट्रांजैक्शन के टू साइड इफेक्ट होते हैं, तो डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट। देखिए कितने इजी क्वेश्चन आ रहे हैं, किसी में आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ रही, बस अगर आपको वो सारे कॉन्सेप्ट याद हैं, याद आपको रटना नहीं है, आपको बस वर्ड ध्यान देते ही आपको मीनिंग समझ में आ जानी चाहिए। अगर वो आ रहा है तो आपका ये पूरे आपके मार्क्स आप अर्न कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the accounting principle can be classified into, मतलब Accounting principles convention भी होता है, कॉन्सेप्ट भी होता है। अभी हम जस्ट अभी जस्ट पढ़ के आए हैं। Accounting assumptions 3 होते हैं, ए, बी और सी, लेकिन जितने Accounting principles हैं वो सारे कन्वेंशंस और कॉन्सेप्ट दोनों हैं, तो ये बोथ वाला आंसर आएगा, both A and B. Next question देखते हैं, the practice of appending notes regarding contingent liability in accounting statement is in pursuant of, मतलब देखिए जब भी नोट की बात कर रहे हैं ना तो फुट नोट से आप कनेक्ट कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, disclosure, full disclosure concept. Next question देखते हैं, a sole proprietor decided to use the same bank account, same bank account को वो यूज़ कर रहा है for his personal affairs as for his business, तो वो कौन सी चीज़ वॉयलेट कर रहा है। देखिए होता क्या है, हर बिजनेसमैन को अलग-अलग अपनी पर्सनल चीज़ें अलग रखनी चाहिए और बिजनेस को अलग रखना चाहिए, तो वो क्या चीज़ वॉयलेट कर रहा है, क्या चीज़ वो फॉलो नहीं कर रहा है, तो बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट या इसी को ही हम इकोनॉमिक एंटिटी कॉन्सेप्ट भी बोलेंगे। आई होप समझ में आया ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है the accounting concept based on the policy of playing safe, मतलब हम सेफ प्ले करना चाहते हैं, सेफली रहना चाहते हैं। तो अगर आपको यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही होगी तो आप ऑप्शन ज़रूर देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए फुल डिस्क्लोज़र मतलब होता है पूरी चीज़ें डिस्क्लोज़ करना, तो इसका तो नहीं होगा, ठीक है। कंसिस्टेंसी, कोई भी चीज़ को हम कंसिस्टेंटली यूज़ करें, फॉलो करें। रिवेन्यू रिकॉग्निशन, जब हमें रिवेन्यू रिसीव हो रहा है तभी हम रिकॉग्नाइज करें। देखिए कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट वो कहता है कि लॉसेस को हम लोग पहले ही ट्रीट करेंगे लेकिन प्रॉफिट को हम लोग ट्रीट नहीं करेंगे, तो यही तो प्ले सेफ है। हमें अपने जितने भी घाटे होने वाले हैं, लॉसेस होने वाले हैं, उन सबको हम पहले से उसके लिए प्रोविजंस बना लें, लेकिन प्रॉफिट को इग्नोर करें, जब प्रॉफिट मिलेगा तब हम उसको यूज़ करेंगे। आई होप ये क्वेश्चन समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, according to personal expenses Paid by the owner for his own pocket should not be recorded recorded in the accounting book. Same question, मतलब यहाँ पर जो उसकी पर्सनल लाइफ है उसको हम लोग बुक्स में नहीं रिकॉर्ड करते, मतलब यहाँ पर बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट की बात कर रहा है। बहुत इजी क्वेश्चंस आते हैं, कोई डरने की बात ही नहीं, बस आपको वो कॉन्सेप्ट अच्छे समझना है, फिर उसके बाद तो सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, provision for bad debt is made as per the. देखिए प्रोविजंस की बात कर दिया, मतलब ये कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट की बात कर रहा है। इसी को हम लोग प्रूडेंस कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं। अगर प्रूडेंस आएगा तो भी आपको वही टिक करना है। अगर आपको हमारी मेहनत अगर सच में अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, क्योंकि हमने अपने पर्सनल notes बनाए थे जिसमें, जिसको हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, और इसमें सच में बहुत मेहनत लगती है क्योंकि सारे क्वेश्चन पेपर से टॉपिक वाइज सेलेक्ट करना मुश्किल लगता है हमें। तो अगर आपको सच में हमारी मेहनत अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। क्वेश्चन है, according to the concept the proprietor is treated as a creditor to the extent of his capital. मतलब जो सोल प्रॉपर्टी जिसकी बिजनेस है उसी को हम क्रेडिटर के रूप में देखते हैं। आपको अगर याद होगा तो जो, अ, बिजनेस मैन जो है, जो भी कैपिटल इन्वॉल्व करता है उसको हमेशा हम लोग लाइबिलिटी साइड में ही शो करते हैं। क्यों शो करते हैं? क्योंकि हम ये उम्मीद करते हैं कि वो पैसे वो रिटर्न करेगा ओनर को। ये क्यों किया जाता है? क्योंकि उसकी पर्सनल लाइफ अलग है और बिजनेस अलग है, इसीलिए बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट इसमें अप्लाई होगा या इकोनॉमिक एंटिटी कॉन्सेप्ट अप्लाई होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, window dressing is prohibited owing to. मतलब विंडो ड्रेसिंग का मतलब ये होता है, ये हमने वो शायद वीडियो जो हमने बनाई थी उसमें ये विंडो ड्रेसिंग ऑलरेडी एक्सप्लेन किया था, लेकिन फिर भी समझा दे रहे हैं। बहुत बार ऐसी चीज़ें होती है कि हमारे बैलेंस शीट में जो भी एसेट्स शो किए जाते हैं वो अलग शो होते हैं और रियल में जो एक्चुअल में जो फिजिकल एसेट्स हैं वो अलग होते हैं। तो हाँ, क्योंकि हम अपनी बैलेंस शीट को अच्छा दिखाने के लिए विंडो ड्रेसिंग करते हैं, हम बैलेंस शीट में एसेट्स की वैल्यू इंक्रीज़ कर देते हैं लेकिन एक्चुअल में वैसी एसेट्स नहीं होती, तो विंडो ड्रेसिंग प्रोहिबिटेड है। क्यों? क्योंकि उसमें हम लोग फुल डिस्क्लोज़र की बात करते हैं। इसमें कहा जाता है हम लोग को फुल डिस्क्लोज़ करना है, हर चीज़ को प्रॉपरली आपको एक्सप्लेन करना है, तो विंडो ड्रेसिंग को प्रोहिबिटेड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the practice of pending notice regarding contingent liability. देखिए ये क्वेश्चन सेम है, रिपीट हुआ है क्वेश्चन, तो इसमें क्या आ जाएगा? डिस्क्लोज़र, फुल डिस्क्लोज़र। notes आएगा तो डिस्क्लोज़र की बात आएगी। तो यहाँ हमारे क्वेश्चंस पूरे कंप्लीट होते हैं। I hope आपको सारे क्वेश्चंस से ये समझ में आया होगा कि अब इतने सारे क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करने से आपको ये तो समझ में आ गया, वो ग्यारह बारह जो कॉन्सेप्ट्स हैं अगर आप उनको अच्छे से समझ लेते हैं, क्योंकि उसमें समझना ही इंपॉर्टेंट, अगर उनको आप अच्छे से समझते हैं तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस ईजिली बना सकते हैं और आपके भी क्वेश्चंस पूरे पक्के हो जाएंगे, क्योंकि आप इतने सारे पेपर्स देखें, हर एक क्वेश्चन पेपर में इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन तो आपको ज़रूर मिलेगा।
डबल भी मिल सकता है, क्योंकि DSSSB 2018 में मेल वाले जो पेपर था उसमें एटलीस्ट दो क्वेश्चन तो इस थे ही। तो आप इससे अपनी प्रिपरेशन को और इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हुई तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा।